हाय बच्चों, आपका स्वागत है GURUJI ENGINEERING Drawing में। हमने आपके लिए rcc के टॉप फाइव क्वेश्चन की series स्टार्ट की हुई है। इसका आज हम पार्ट फाइव आपको कराएँगे। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है और इसका आंसर क्या आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका the limits of percentage, percentage को हमने यहाँ से पी से डिनोट किया है, of the longitudinal reinforced in a column is given by. तो यहाँ पर आपको जो लॉन्गिट्यूडनल रेनफोर्स हम किसमें कॉलम में प्रोवाइड करते हैं तो उसकी लिमिट कितने परसेंट से कितने परसेंट तक होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम और मैक्सिमम, यानी कितने परसेंट से कितने परसेंट तक होनी चाहिए, यही इस क्वेश्चन में पूछा गया है। क्या लिखा है देखिए, एक स्तंभ में अनुदैर्ध्य प्रबलन की सीमाओं का प्रतिशत दिया जाता है। नंबर एक ऑप्शन ए है आपका, ऑप्शन ए है आपका पॉइंट वन फाइव परसेंट से टू परसेंट तक, पॉइंट बी ऑप्शन है इसका पॉइंट एट परसेंट से फोर परसेंट तक, और ऑप्शन सी है पॉइंट एट परसेंट से सिक्स परसेंट तक, और नंबर डी ऑप्शन है आपका point eight percent to eight percent तक। चलिए एज पर I S code चार सौ छप्पन दो हज़ार के अकॉर्डिंग देखते हैं हम। I S चार सौ छप्पन दो हज़ार के अकॉर्डिंग हम देखते हैं, यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर लिखा गया है, हम आपको बताते हैं, यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर आपको क्वेश्चन बात कर रहा है। चलिए क्वेश्चन में एज पर I S चार सौ छप्पन दो हज़ार लिखा है, the cross section area of a longitudinal reinforce cement in column shall not be less than point eight पर एट परसेंट, पॉइंट एट परसेंट से कम नहीं होना चाहिए, more than six percent, more than six percent आप ले सकते हो of the gross cross section sectional area of the column. Column के ग्रॉस सेक्शन मोर सिक्स परसेंट और लेस देन, इससे कम नहीं होना चाहिए पॉइंट एट परसेंट से। किससे? Less than, should not be less than point eight percent और more than six percent of gross cross sectional area of the column. Column का जो ग्रॉस क्रॉस सेक्शनल एरिया है इससे सिक्स परसेंट से कम और पॉइंट सिक्स परसेंट तक मोर देन और पॉइंट एट परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हम ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा आ रहा है, ऑप्शन नंबर निकल के आ रहा है सी। ऑप्शन नंबर सी हमें बोल रहा है पॉइंट एट परसेंट से लेके सिक्स परसेंट तक हम क्या प्रोवाइड करा सकते हैं, इस रेनफोर्स प्रोवाइड करा सकते हैं कॉलम में, लॉन्गिट्यूडनल बार्स प्रोवाइड करा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए दूसरा, एक मैंने इसमें नोटेड एक पॉइंट और लिखा है, minimum numbers of bar, minimum number of bar. जब हम रे-, फोर रेक्टेंगुलर कॉलम के बारे में बात करते हैं, फोर रेक्टेंगुलर कॉलम में minimum four numbers of bar हम प्रोवाइड कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कितनी भी, इससे कम नहीं कर सकते। ऐसे ही सर्कुलर कॉलम में आपको पूछ सकते हैं, सर्कुलर कॉलम में, सर्कुलर कॉलम में सिक्स नंबर्स ऑफ बार आपको प्रोवाइड करनी करनी है, इससे ज़्यादा आप कितनी भी कर दो। ठीक है, चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। Question number two, question number two हमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू के बारे में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पर, The minimum diameter of longitudinal bar in a column is, ठीक है, जो लॉन्गिट्यूडनल बार हम कॉलम में प्रोवाइड करते हैं मिनिमम डाया कितना होना चाहिए, ठीक है, तो वो कितना होना चाहिए, option A six M M, option B eight M M, option C twelve M M और ऑप्शन डी आपका सिक्सटीन एम एम। चलिए यहाँ पर आपको यहाँ पर देख लेते हैं हमारा ऑप्शन क्या आ रहा है, ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन यहाँ पर मैंने लिखा है नोट में minimum dia of numbers of bar twelve M M से कॉलम में कम minimum dia of number bar हमें प्रोवाइड नहीं करनी चाहिए, ठीक है। जो हम यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल बार प्रोवाइड करेंगे कॉलम में तो उसका मिनिमम डाया कितना होना चाहिए, मिनिमम डाया ट्वेल्व एम एम होना चाहिए। तो ये यहाँ पर आप नोट करके लिख लीजिएगा, मैंने पहले भी आपको बताया, इससे पहले भी जो मैंने आपको क्वेश्चन कराया उनमें बताया। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, थ्री है the diameter of ties in column should be, तो यानी कि जो हमारी टाइज प्रोवाइड करते हैं, जैसे हम बीम में क्या प्रोवाइड करते हैं, स्टिरप्स प्रोवाइड करते हैं, ऐसे ही कॉलम में उनको हम टाइज बोलते हैं। तो जो हम टाइज प्रोवाइड करते हैं उनका डायामीटर टाई का कितना होना चाहिए। अब देखिए option number A, option number A है मोर देन, मोर देन और equal to one fourth of the diameter of main bar, यानी कि मुख्य इस्पात के एक चौथाई के बराबर या फिर इससे अधिक, option number A. Option number B देखते हैं, मोर देन और इक्वल टू फाइव एम एम, पाँच एम एम के बराबर या इससे अधिक। ऑप्शन सी देखते हैं, more than five M M but less than one fourth of diameter of main bar, यानी कि पाँच एम एम से अधिक लेकिन मुख्य सरिये, मुख्य इस्पात के व्यास के एक चौथाई से कम। ऑप्शन नंबर डी देखते हैं, more than five M M and also more than one fourth of diameter of main bar, यानी कि पाँच एम एम से अधिक और मुख्य सरिये के व्यास के एक चौथाई से भी अधिक होना चाहिए। चलिए अब हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं नोट में। ये नोट में मैं जो लिखता हूँ ये इसका पूरा क्वेश्चन का आंसर लिख देता हूँ। नोट, नोट में देखिए, नोट में मैंने लिखा है डायामीटर किसके लिए, किसके लिए आपको जो हम कॉलम में टाइज प्रोवाइड करते हैं, लेटरल टाई प्रोवाइड करते हैं, उसका मोर देन कितना होना चाहिए, किसका, मेन बार का। अब देखिए यहाँ पर लिखा है डायामीटर, किसका, टाइज का। Diameter of lateral ties shall not be less than one fourth of diameter of larger bar, यानी कि जो मेन बार है, मेन बार के वन फोर्थ से कम नहीं होना चाहिए, should not, shall not be less than one fourth, यानी कि एक चौथाई से कम नहीं होना चाहिए, यानी कि एक चौथाई से अधिक होना चाहिए। And in no case less the than five M M, और फाइव एम एम से भी कम नहीं होना चाहिए, यानी कि फाइव एम एम से अधिक होना चाहिए, और जो मेन बार है मेन बार के एक चौथाई से भी अधिक होना चाहिए। तो ऐसा ऑप्शन हमारा क्या निकल के आ रहा है, ऐसा ऑप्शन हमारा निकल के आ रहा है डी।
ऑप्शन डी क्या कह रहा है, मोर देन फाइव एम एम, यानी कि पाँच एम एम से भी अधिक, and also more than one fourth of dia of main bar, यानी कि पाँच एम एम, पाँच एम एम से अधिक और मुख्य सरिये के व्यास के एक चौथाई से अधिक होना चाहिए, यानी कि पाँच एम एम से भी अधिक और मुख्य सरिये के मेन बार के एक चौथाई से भी अधिक होना चाहिए। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री था। क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ से आपको क्या निकल के आया, यानी कि लेटरल टाइज जो है shall not be less than one fourth of dia of largest bar, यानी कि लार्जेस्ट बार जो होगी हमारी मेन बार होगी, मेन बार के वन चौथाई से कम नहीं होना चाहिए, अधिक होना चाहिए, और ऐसे ही लेस देन नहीं होना चाहिए फाइव एम एम से, फाइव एम एम से भी अधिक कम लेटरल टाइज प्रोवाइड कर सकते हैं डाई की। अब क्वेश्चन नंबर हम देख लेते हैं फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कर रहा है, maximum maximum percentage reinforce cement in case of slab is limit to, यानी कि जो हम स्लेब में रेनफोर्स यानी कि रेनफोर्स प्रोवाइड करते हैं, यानी कि सरिया प्रोवाइड करते हैं, उसके लिए मैक्सिमम लिमिट कितनी होनी चाहिए। मिनिमम लिमिट मैंने आपको बता दी थी। देखिए स्लेब में अधिकतम प्रबलन इस्पात सीमित रहता है, ठीक है। यहाँ से ऑप्शन देख लेते हैं, A two percent, B four percent, C six percent और डी आपका एट परसेंट। तो अब देखते हैं नोट स्लेब में, स्लेब में देखते हैं यहाँ पर स्लेब में मैक्सिमम रेनफोर्स हम कितना प्रोवाइड कर सकते हैं, maximum reinforce four percent, maximum reinforce हम स्लेब में कितना फोर परसेंट कर सकते हैं। और मिनिमम, मिनिमम हम दो तरीके से करते हैं, एक माइल्ड स्टील, माइल्ड स्टील में मैंने आपको पहले भी बताया था वन पॉइंट फाइव परसेंट हम करते हैं, और एच वाई एस डी यानी कि high yield strength deformed bar जो होती है one point one two percent, point one two percent हम एच वाई एस डी बार में, और माइल्ड स्टील में हम पॉइंट वन परसेंट, और मैक्सिमम रेनफोर्स कितना प्रोवाइड कर सकते हैं स्लेब में फोर परसेंट। अब तो ऑप्शन निकल के आता है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर फाइव की ओर चलते हैं, आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following R C retaining wall is suitable for height beyond six metre. यदि सिक्स मीटर से ऊंचाई के लिए हम कौन सी आरसी प्रतिधारक दीवार अनुकूल रहेगी। अब देखो प्रतिधारक दीवार आपकी कौन कौन सी होती है, प्रतिधारक यानी कि रिटेनिंग वॉल, रिटेनिंग वॉल आपकी कौन कौन सी है, option A L shape wall, L shape की जो रिटेनिंग वॉल होगी, या टी शेप की रिटेनिंग वॉल होगी, या counter four type retaining wall होगी, या ऑल ऑफ द अबव, यानी कि सभी की सब किससे सिक्स मीटर से, सभी की सभी सिक्स मीटर से अधिक ऊंचाई पर, सिक्स मीटर से अधिक ऊंचाई पर बनाई जाती है, या कौन सी इनमें से तीनों में से, इन तीनों में से एल शेप में से, टी शेप में से और काउंटर फोर्ट में से कौन सी बनाई जाती है। सबसे पहले हम देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ रिटेनिंग वॉल, ठीक है, classification of retaining wall. Retaining wall देखते हैं, ये आपकी कैसी है, ग्रेविटी टाइप रिटेनिंग वॉल है, ये आपकी टी शेप की रिटेनिंग वॉल है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर ये आपकी एल शेप की रिटेनिंग वॉल बैक फिलिंग इस साइड में, ये भी एल शेप की रिटेनिंग वॉल बैक फिलिंग उस साइड में, ठीक है। और इसके बाद हम देखते हैं एक रिटेनिंग वॉल होती है आपकी काउंटर फोर्ड और एक होती है आपकी बटरस रिटेनिंग वॉल, ठीक है। तो अब हम आपको बताते हैं सबसे पहले जो एल टाइप और आपकी एल टाइप की और टी शेप की, एल टाइप और टी शेप, यहाँ पर एल टी शेप और एल टाइप की जो रिटेनिंग वॉल है सिक्स मीटर, सिक्स मीटर के साइज तक बनाई जाती है। और अब हम बात करते हैं मोर दैन, जो काउंटर फोर्ड है वो मोर दैन होती है आपकी, काउंटर फोर्ड जो हम रिटेनिंग वॉल बनाते हैं more than six metre, six metre से अधिक ऊंचा, ऊंचाई का अगर हम रिटेनिंग वॉल बनाएंगे तो हमें कौन सी रिटेनिंग वॉल बनानी पड़ेगी, काउंटर फोर्ड रिटेनिंग वॉल बनानी पड़ेगी। तो यहाँ पर ऑप्शन निकल कर आता है आपका counter fort, option number C. Counter fort retaining wall आपकी सिक्स मीटर से अधिक ऊंचाई की बनाई जाती है। और ये दोनों की दोनों, ये दोनों की दोनों आपकी जो यहाँ पर है एल और टी शेप की, ये सिक्स मीटर की हम बना सकते हैं। सिक्स मीटर तक की हम टी शेप और एल शेप की रिटेनिंग वॉल बना सकते हैं। अगर हमें सिक्स मीटर से अधिक ऊंचाई की बनानी है तो हमें किस कौन सी बनानी पड़ेगी, काउंटर फोर रिटेनिंग वॉल बनानी पड़ेगी। चलिए इसी के साथ हमारा ये यहाँ पर टॉप फाइव क्वेश्चन की सीरीज का टॉप फाइव क्वेश्चन के पार्ट फाइव कंप्लीट होता है। चलिए हम आपको मिलेंगे सिक्स पार्ट में, टॉप फाइव क्वेश्चन लेकर आएंगे। अ-, अभी के लिए thank you.